नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट Indian Navy की तरफ से, और अभी हम Indian Navy की फ्यूचर कॉर्वेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। कॉर्वेट्स आमतौर पर स्मॉलर साइज के वेसल्स होते हैं जो कि डिस्ट्रॉयर्स और फ्रिगेट जैसे वेसल को एस्कॉर्ट करने का काम करते हैं और मेनली एंटी सबमरीन ऑपरेशन को करने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। Indian Navy की तरफ से 2022 में आठ नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट्स को एक्वायर करने के लिए defence मिनिस्ट्री को रिक्वेस्ट किया गया था और 2022 की जून तक इसके लिए नेवी को एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी को इशू कर दिया गया था। इस डील की कीमत करीब छत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास होने वाली है और अभी पिछले महीने ही Indian Navy की तरफ से अपनी इन सबमरीन प्रोजेक्ट के लिए एक रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल को इशू किया गया है। इसमें अभी टोटल चार शिपयार्ड पार्टिसिपेट करने की बात सामने आई है, जिसमें Mazagon Dock Limited, G R S C, L N T shipyard और एक अननोन शिपयार्ड भी शामिल है। बताया जा रहा है कि इस टेंडर में एक शिपयार्ड को नहीं बल्कि दो अलग-अलग शिपयार्ड को सिलेक्ट किया जाएगा, जिसमें एल वन और एल टू बीडर शामिल रहेंगे, जिसमें सबसे कम बिड करने वाले यानी कि एल वन बीडर को पांच वेसल को बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा और एल टू बीडर को यानी कि दूसरी सबसे कम बिड करने वाली कंपनी को शिपयार्ड को तीन वेसल को बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। अब जैसे कि ये हमारे नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट्स होने वाले, तो इनको मल्टीपल ऑपरेशन में इस्तेमाल करने के लिए डिजाइन किया जाने वाला है और इनको primarily anti submarine warfare, air defence warfare और लैंड अटैक रोल के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें एक 76 एम की मल्टीपर्पज नेवल गन होने वाला है। इसके अलावा इसमें आठ वर्टिकल लॉन्च ट्यूब भी मौजूद रहेंगे, जिसमें हम ब्रह्मोस या फिर L R L S C M जैसे क्रूज मिसाइल को आगे चल के इस्तेमाल कर पाएंगे। अगला अपडेट एक्सोस्केलेटन सूट्स को लेके। ये वो सूट्स हैं जो कि इंसान को अपनी ताकत के मुकाबले कई गुना ज़्यादा वजन को उठाने में और रेगुलर स्पीड से ज़्यादा स्पीड में चलने में या काम करने की कैपेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। वैसे इनको कई तरह के एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन अगर इनकी मिलिट्री एप्लीकेशन की बात करें तो इनको सोल्जर्स की कॉम्बैट इफेक्टिवनेस को बेहतर करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। एक्सोस्केलेटन सूट्स भी मेनली दो तरह के होते हैं, जिनमें से एक एक्टिव सूट होता है जिनको ऑपरेट करने के लिए हमें पावर की जरूरत पड़ती है, और एक पैसिव सूट होता है जिनको बिना किसी पावर के इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये सबसे सिंपल एक्सोस्केलेटन सूट्स होते हैं। ऐसे एक्सोस्केलेटन सूट्स को डेवलप करने की दुनिया की हर एक डेवलप कंट्री कोशिश कर रहे हैं, जिसमें china की तरफ से 2020 में पहली बार लद्दाख में अपनी सोल्जर्स को इन सूट्स के साथ डिप्लॉय किया गया, जो कि उनके सोल्जर्स को बहुत ही आसानी से हैवी वेट को कैरी करने में और पहाड़ चढ़ने में मदद कर रहा था। अभी वैसे ही एक्सोस्केलेटन सूट्स को राजस्थान बेस्ड एक indian कंपनी न्यूंद्र इनोवेशन की तरफ से डेवलप किया गया है। और अब इस कंपनी के सीईओ गणेश राम जांगीर का कहना है कि इन सूट्स को खास करके सोल्जर्स की एंड्योरेंस और स्पीड को बेहतर करने के लिए बनाया जा रहा है। इसके अलावा ये सूट सोल्जर्स को होने वाली मस्कुलर या बोन डैमेज को भी कम कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा सोल्जर्स को होने वाली मस्कुलर या बोन रिलेटेड इंजरी को भी कई गुना तक मिनिमाइज करने वाले हैं। ये सूट्स दो पार्ट में आते हैं, लोअर पार्ट का नाम जयपुर बेल्ट है, जो कि मेनली सोल्जर की स्पाइन और बैक को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। बाकी अपर पार्ट का नाम आर्म मैक्स है, जो कि मैक्सिमम बैक और स्पाइन के अलावा सोल्जर की आर्म को भी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। कंपनी के क्लेम के मुताबिक ये सिस्टम दुनिया की सबसे हल्की एक्सोस्केलेटन सूट में से एक होने वाला है, जिसका वजन बस 1.8 केजी है, जबकि इसको पहनने के बाद एक नॉर्मल सोल्जर की वेट कैरिंग कैपेसिटी 35 केजी तक इंक्रीज होने वाला है। ये सिस्टम एकदम सिंपल सिस्टम है, जिस वजह से जब भी इसकी कोई पार्ट डैमेज हो जाता है तो उसको बहुत ही आसानी से रिप्लेस किया जा सकता है और इसकी सेल्फ लाइफ बाकी किसी भी सिस्टम के मुकाबले तीन से पाँच साल बेहतर होने वाला है। इनको नॉर्मली हैवी लोड आउट को कैरी करते समय, वेपन को लोड करते समय, हैवी कार्गो या लॉजिस्टिक को इधर उधर करते समय इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगर रेगुलर पेट्रोल में भी इसको सोल्जर इस्तेमाल करते हैं भी सोल्जर्स को काफ़ी फायदा होने वाला है, क्योंकि उनकी एंड्योरेंस काफ़ी बेहतर रहने वाली है। अगला अपडेट 70 mm की रॉकेट को लेके है। आमतौर पर इस तरीके की रॉकेट को अटैक हेलीकॉप्टर में इस्तेमाल किया जाता है और किसी भी इन्फेंट्री यूनिट को क्लोज सपोर्ट या क्लोज एयर सपोर्ट प्रोवाइड करते समय ये सबसे cost effective but effective weapon होता है। अभी हमारे एम आई सेवनटीन से लेकर रुद्रा लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर में भी इसी तरीके के रॉकेट का इस्तेमाल किया जाता है। ये सभी रॉकेट फ्रेंच ओरिजिन रॉकेट होते हैं जिनको हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। खास करके रुद्रा लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर में जिन रॉकेट का इस्तेमाल होता है ये थेल्स की तरफ से सप्लाई किया जाता है, लेकिन अभी इन रॉकेट को भारत में ही बनाने का फैसला किया जा चुका है और अभी Adani Defense और थेल्स ग्रुप के बीच एक एमओयू को साइन किया गया है, जिसके चलते अभी थेल्स की 70 mm की रॉकेट को Adani Defense की तरफ से भारत में मेक इन इंडिया स्कीम के अंदर मैन्युफैक्चर किया जाएगा। इससे पहले पिछले साल भी थेल्स की तरफ से बात बताया गया था कि वो अभी भारत डायनामिक लिमिटेड के साथ भी एक सिमिलर एग्रीमेंट को साइन कर चुके हैं, जिसमें भारत डायनामिक लिमिटेड की तरफ से भी अभी थेल्स की 70 mm की रॉकेट को भारत में बनाया जा सकेगा। तो टेक्निकली भी भारत में इन रॉकेट्स को मैन्युफैक्चर करने वाले दो अलग अलग कंपनी आ चुके हैं, जिसमें से एक स्टेट ओन्ड कंपनी होने वाली और दूसरी प्राइवेट सेक्टर कंपनी होने वाली है, जिससे इन रॉकेट्स की यूनिट को जरूर पहले के मुकाबले कम होने की उम्मीद किया जा रहा है, यानी कि कंपटीशन बढ़ने की वजह से इन रॉकेट की यूनिट कॉस्ट हमको कम पड़ने की उम्मीद किया जा रहा है। ये रॉकेट हल्के होने के साथ साथ किसी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल के मुकाबले काफी सस्ते होते हैं और ये बहुत डे नाइट कंडीशन में भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं और इनकी रेंज भी लगभग सात किलोमीटर तक होती है, जिस वजह से इनको क्लोजर सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए कॉस्ट इफेक्टिव और इफेक्टिव वेपन माना जाता है। अगला update new space research and technology की तरफ से। आप सभी को पता होगा कि एचएएल की तरफ से और new space research and technology की तरफ से साथ मिलकर अभी कई बड़े defence प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया जा रहा है, खास करके ड्रोन्स और कॉम्बैट एयर टीमिंग सिस्टम के ऊपर काम किया जा रहा है, जिसमें कैट्स वॉरियर या लॉयल विंगमैन जैसे सिस्टम भी शामिल हैं। इसके बाद पिछले साल न्यू स्पेस की तरफ से बात बताया गया था कि वो अभी एक और ड्रोन को डेवलप करने वाले हैं, जिसका नाम अभिमन्यु बताया गया था, जो कि एक यूसीएवी होने वाला है। इसको मल्टीपल ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल करने के लिए वो लोग डिजाइन कर रहे थे और इसको आगे चल के मेनली चार तरह के ऑपरेशन के लिए डिप्लॉय करने का अहम रखा गया था। पहला तो इसको इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर प्लेटफॉर्म की तरह इस्तेमाल करने का प्लान किया गया था और इसकी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर वेरिएंट को दुश्मन के रडार्स को जैम करने से लेकर उनकी सिग्नल को इंटरसेप्ट और डिसरप्ट करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। इनकी RCS normal electronic warfare fighter jet के मुकाबले कई गुना तक कम होने की वजह से दुश्मन के काफ़ी करीब ही जा सकता था और बेहतर तरीके से उनको जैम कर सकता था। अब पहले इसकी जो डिज़ाइन एक साल पहले बताया गया था वो एक नॉन स्टेल्थ डिज़ाइन था, लेकिन अभी इसकी जो रिवाइज डिज़ाइन को पब्लिश किया गया जिसको देखने के बाद ये पता चलता है कि अब इसकी डिज़ाइन काफ़ी हद तक स्टेल्थ होने वाली और ये एक स्टेल्थ यूसीएवी की तरह डेवलप किया जाने वाला है। इसके बाद इसको कैमिकाजी अटैक करने के लिए, आईएसआर मिशन के लिए, ऑपरेशन के लिए या डिकॉय की तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें हम इसे दुश्मन के एयरक्राफ्ट के साथ डायरेक्टली कोलाइड कर सकते हैं, दुश्मन को इसे एक एक्चुअल एयरक्राफ्ट समझने में मजबूर भी कर सकते हैं और सर्वेलेंस या नॉर्मल इंटेलिजेंस गैदरिंग जैसे रोल के लिए इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अभी इसकी जो डिज़ाइन है ये पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा स्टेल्थी होने वाला है, जिस वजह से आगे चल के इसके डिकॉय और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर वेरिएंट काफ़ी काम आने वाले हैं। अगला अपडेट रफाल को लेके। अभी ग्रीस में नाटो की रैमस्टन फ्लैग एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाने वाला है, जिसमें पार्टिसिपेट करने के लिए इंडियन एयरफोर्स की चार रफाल ग्रीस की अंद्रविदा एयरबेस में जाके पहुंच चुके हैं। पहुंचने के तुरंत बाद ही इंडियन एयरफोर्स की रफाल ग्रीस की रफाल और मिराज 2000 के साथ एक जॉइंट ट्रेनिंग को भी कंडक्ट कर चुके हैं। अब इस अवसर पर जब इंडियन एयरफोर्स और ग्रीस के रफाल एक साथ एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रहे थे, तभी ग्रीस की तरफ से भारत को रफाल को लेकर एक प्रपोजल को दिया गया है। ग्रीस को पता था कि अभी भारत काफ़ी बड़ी मात्रा में रफाल को ऑर्डर करने वाला है, जिसमें अगर मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट टेंडर में रफाल को सिलेक्ट नहीं भी किया जाता है तब भी रफाल कम से कम 26 रफाल एम को भी खरीदने वाला है और ऊपर से ग्रीस अभी खुद रफाल को खरीदने की प्लानिंग कर रहा है। तो इसी बात को लेकर ग्रीस की तरफ से भारत को ये प्रपोजल दिया जा रहा है कि अगर भारत डायरेक्टली फ्रांस के साथ बस अपनी रफाल को लेकर नेगोशिएशन ना करके ग्रीस और इंडिया एक साथ एक कंबाइंड ऑर्डर को प्लेस करते हैं तो हो सकता है हमें रफाल कम कीमत पर मिल सकते हैं। इससे डसॉल्ट को भी एक ही बार में बड़ी ऑर्डर मिलने वाली, जिस वजह से जो यूनिट कॉस्ट होगा उसको कम किया जा सके। यानी कि हम सिर्फ हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऑर्डर को प्लेस ना करके ग्रीस और हमारी रिक्वायरमेंट को मिलाकर जो नंबर आएगा उतना रफाल को लेकर फ्रांस के साथ नेगोशिएशन Start कर सकते हैं। अब हालांकि इस प्रपोजल को लेकर अभी तक भारत की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं दिया गया, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इससे भारत को ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि भारत की तरफ से अपनी रफाल में जो स्पेसिफिक अपग्रेड का डिमांड किया गया था उसके हिसाब से हम ग्रीस के रफाल को नेगोशिएट नहीं कर सकते और इससे ग्रीस को भी इंडियन रफाल की इंडियन स्पेसिफिक एनहांसमेंट के बारे में एग्जैक्ट जानकारी मिल सकती है, जिसको क्लियरली पब्लिक नहीं किया गया था। हालांकि अगर Indian multi role combat aircraft की टेंडर में भी रफाल को ही खरीदने का फैसला किया जाता है और ग्रीस लगभग 100 के आसपास रफाल को ऑर्डर करता है, तो इससे रफाल की ओवरऑल कॉस्ट जरूर कम हो सकता है, लेकिन एक ही डील के अंदर दो अलग अलग एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट को नेगोशिएट करना मेरे हिसाब से नेगोशिएशन प्रोसेस को काफ़ी कॉम्प्लेक्स करने वाला है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।